हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। मार्केट की गिरावट में ही हमें तलाशने होते हैं अच्छे शेयर। यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको सीखने या समझने की है कि अगर मार्केट की गिरावट होती है तो मैक्सिमम टाइम ज़्यादा से ज़्यादा निफ्टी 20% तक गिरती है और बहुत रेयर टू टू थ्री टाइम ऐसा हुआ है जब निफ्टी 30% से ज़्यादा गिरी है। यानी जहां पर मार्केट 10-15% तक गिर चुका है तो अब आपकी तलाश शुरू हो जानी चाहिए अच्छे स्टॉक की तरफ। वहीं हम आपके लिए लेकर आए हैं ग्रोथ स्टॉक। ग्रोथ स्टॉक यानी जिसका भविष्य है, जिसका फ्यूचर है। लेकिन उससे पहले ये नहीं कि आज लिया और कल से भागना चालू। अगर आप उसमें इन्वेस्ट करते हैं तो आपका विजन होना चाहिए अगले 5 से 7 साल का। साथ में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो दिमाग में ये पिक्चर क्लियर होनी चाहिए कि अगर हम इन्वेस्ट करते हैं तो इस स्टॉक में 20% की गिरावट भी हो सकती है, क्योंकि मैक्सिमम लोग सिर्फ स्टॉक का नाम सुनकर इन्वेस्ट करते हैं और बाद में उस गिरावट को हैंडल नहीं कर पाते। जैसे अभी की जब गिरावट हुई तो चूंकि उन्होंने 20-21 की सिर्फ तेजी देखी थी, मंदी देखी नहीं थी, तो वो परेशान हो गए कि मार्केट ने हमें बर्बाद कर दिया। लेकिन जब भी आप मार्केट की हिस्ट्री देखो, किसी भी स्टॉक की हिस्ट्री देखो, तो तेजी और मंदी एक दुनिया का सच है। सुख और दुख, प्रॉफिट और लॉस, ये सब चीज़ें साथ में चलती हैं। तो उसी तरीके से चाहे स्टॉक कितना भी अच्छा क्यों ना हो, वहां पर अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमें पहले ये सोच समझ कर चलना है कि उसमें गिरावट हो सकती है और हमें उसके लिए प्रिपेयर रहना है। और इसीलिए कभी भी कर्ज लेकर इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, कभी भी सारे पैसे एक साथ नहीं लगाने चाहिए, ठीक है। तो इनके मद्देनज़र हम लेके आए हैं 50 रुपए से नीचे वाला 3 ग्रोथ स्टॉक। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं mukul agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जो भी नए लोगों चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन हिट करें, नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जिससे जब भी मैं लाइव आता हूं, वीडियो अपलोड होती है, आपको फायदा मिलेगा और आप कमाते रहेंगे। तो सबसे पहला स्टॉक है हमारा ट्राइडेंट, जो टेक्सटाइल कंपनी। ये स्टॉक ने लोगों को करोड़पति बनाया और 6-7 रुपए से ये शेयर हमने आप लोगों को पहले से दिलवा रखा था। लेकिन अब लोगों के दिमाग में जो एक मेजर कंसर्न है, मेजर सवाल है कि आखिर इतनी तेज़ी हो जाने के बाद ये इसने हाई लगाया था 70 और अभी चल रहा है 49 के पास, तो क्या अब कहानी ख़त्म हो गई? तो दोस्त 6 से 70 आने में भी इसने वक्त लगाया, तो वैसे ही अब आगे की अगली जर्नी करने में भी वक्त लगाएगा। वहाँ पर अगर आप देखें तो इंडस्ट्री पी 26.8 और स्टॉक पी 33.3 है, यानी थोड़ा सा महंगा है। वहाँ पर पीजी रेशियो भी 5.24 है, यानी स्टॉक थोड़ा महंगा, यानी अगर गिरावट हो रही है तो डरिएगा मत, खुश हो जाइएगा, पार्टी मनाइएगा, क्योंकि एक अच्छा स्टॉक नीचे की तरफ आ रहा है। वहीं पर इनका R O C ten percent, R O E ten point five percent का है। वहाँ पर इन पे डेट 1326 करोड़ का है और फ्री कैश फ्लो 169 करोड़ का है।
यहाँ पर हम अगर इनके फाइनेंशियल की तरफ गौर करते हैं तो नेट इनकम थोड़ा-थोड़ा 20 और 21 में गिरा है। तो अब हम ये मान के चलते हैं कि जैसे जैसे कोविड खत्म हो गई, ये चीज़ें खुल चुकी हैं, तो 2022 के बाद वहाँ पर हमें बहुत अच्छी तेज़ी दिखने वाली है, बहुत अच्छा मूवमेंट दिखने वाला है। वहाँ पर अगर हम इनके प्रमोटर होल्डिंग पे जाएंगे तो 72.94% की प्रमोटर होल्डिंग इनके पास खड़ी है। तो ये था पहला शेयर। अब हम चलते हैं अपने दूसरे स्टॉक की तरफ जो फार्मास्यूटिकल्स कंपनी का शेयर है। लेकिन उससे पहले बता दें, टेलीग्राम पर अब हम लोगों ने शुरू कर दिया है न्यूज़ और उस न्यूज़ से रिलेटेड उस स्टॉक का चार्ट देना आपकी लर्निंग और अर्निंग के लिए। तो अब Telegram Channel हो गया है और भी बेहतरीन, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जुड़ जाइए, आपको हर वक्त हर एक चीज़ बेहतरीन लेवल पर मिलने वाली है। तो यहाँ पर मोरपेन लैब में अगेन देखें तो ये स्टॉक को हम लोगों ने पहले आइडेंटिफाई किया था, वैसे ही 30 के ऊपर 74 तक का हाई मारा था और अभी 42 के पास चल रहा है। तो अब वापस से वही सवाल कि क्या चीज़ें ख़राब हो गई हैं या क्या है। तो इंडस्ट्री पी 24.6 है और वहाँ पर स्टॉक पी 19.9 है, यानी थोड़ा सस्ता है, और पीजी रेशियो भी 0.59 के पास है, यानी स्टॉक सस्ते में मिल रहा है। इनका आर ओ सी 21.4 और आर ओ ई 21.2 है, यानी आर ओ सी जो आर ओ सी है 20% के ऊपर बहुत अच्छा काउंट होता है। वहाँ पर डेट 18.6 है, इन्होंने अपने डेट को बहुत ज़्यादा घटाया है और ऑलमोस्ट डेट फ्री कर लिया है। वहाँ पर इनके फाइनेंशियल की तरफ नज़र डालोगे तो नेट इनकम लगातार इंप्रूव हो रहा है, टोटल रेवेन्यू लगातार इंप्रूव हो रहा है, ईबिटा लगातार इंप्रूव हो रहा है। ये बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। वहाँ पर एक जो सबसे अगेन प्यारी चीज़ आप देखोगे और सरप्राइज हो जाओगे वो है प्रमोटर होल्डिंग इनकी हुआ करती थी 34.54, वहाँ पर मार्च में इनकी प्रमोटर होल्डिंग हो गई है 38.38, यानी 4% के आजू बाजू अपनी प्रमोटर होल्डिंग को बढ़ाया गया है। और तो यहाँ पर प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है जो आपके सामने दिख रही है, और प्रमोटर अपनी होल्डिंग सिर्फ और सिर्फ तभी बढ़ाता है जब उसे विश्वास हो, भरोसा हो कि वो कंपनी में जो काम कर रहा है वो अच्छा है। यानी आपने देखा कि एक शेयर जो अच्छा है, अच्छा रिटर्न दिया है, गिरावट में गिर रहा है, वेरी गुड, अब वो नीचे में सस्ता भी हो गया है, वहाँ पे प्रमोटर भी अपनी हिस्सेदारी को बढ़ा रहा है। तो कई सारी चीज़ें एक साथ आके जुड़ती हैं, तब हम एक विज़न लेते हैं 5 साल का। वहाँ पे फाइनेंशियल भी है, आर ओ सी भी है, तो ये कई सारी चीज़ें हैं जो मिलकर अच्छा दाव लगाती हैं। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट शेयर पे। तो ये थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा क्वेश्चन मार्क भी आपके मन में क्रिएट कर सकता है, बट मैंने क्यों लिया, कैसे लिया, सब बताऊंगा। फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, प्यार दीजिए। और ये जो स्टॉक खरीदेंगे कहाँ खरीदेंगे, तो डीमेट अकाउंट की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जिनके साथ भी ओपन करना चाहें आप ज़रूर ओपन करें और प्यार दें। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक पर, Lemon Tree Hotels. तो अब इस स्टॉक को मैंने क्यों सेलेक्ट किया, इस पे मैं आऊँगा। वहाँ पर मैं सबसे पहले दिखाता हूँ कि अगर प्रमोटर ने जो शेयर प्लेज किए थे वो था 7.61 और वो अब घट के हो गया है 0.56%। तो प्रमोटर ने शेयर प्लेज करके कहीं ना कहीं पैसा लोन पे लिया था, वो छुड़ा लिया। तो यानी कंपनी सही तरीके से चल रही है और कंपनी का भविष्य उज्जवल है। वरना अगर डूबी कंपनी होती तो कहता भैया जाने दो, जो कर्ज है जाने दो, खेल खत्म करो, हम गंगा नहाते हैं, जो मोस्टली टाइम होता है। लेकिन अगर प्रमोटर कर्ज लेने के बाद उसको सही तरीके से करता है तो ये है एक सही तरीका। तो this is the one reason जहां पे ये मैंने सेलेक्ट किया है। अब होटल इंडस्ट्री जिसको कोविड का सबसे बैड इंपैक्ट पड़ा है, लेकिन अब वो कोविड से बाहर निकल रहा है, तो वहां पर अब अगर भगवान ना करे वापस से कोविड जैसी कोई कंडीशन आती है तो यहाँ पर जो स्टॉक काफ़ी सस्ता हो चुका है वहाँ पर इसके, अ, काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ के चांस होते हैं। यानी हम एक रिस्क स्टॉक पकड़ रहे हैं। रीज़न क्या? रीज़न प्रमोटर का विश्वास, वरना वो अपने पैसे कभी नहीं लुटाएगा। कंपनी ड्यू टू कोविड पिटाई खाई, कोविड के बाद चीज़ें अच्छी हुई, बाहर निकल के आएंगी तो जो आगे के क्वार्टर रिजल्ट आएंगे वो अच्छे आएंगे। तो वहाँ पर इसीलिए इनका आरओसी और आरओई निगेटिव में है, इनका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निगेटिव में है, इन पे डेट है, डेट क्यों है वो आपके साथ मैंने बता दिया। यहाँ पर अगर हम फाइनेंशियल पे देखते हैं तो नेट इनकम वही 2020 और 2021 का लॉस था ड्यू टू कोविड वाली कहानी। तो बट इस नज़रिए से मैंने इसको पकड़ा है कि ये अगर रिजल्ट जैसे ही अच्छे आते हैं तो वहाँ पर ये होटल इंडस्ट्री का स्टॉक आपको बहुत अच्छा ग्रोथ आने वाले 5 साल के हिसाब से दे सकता है। तो मेरी नज़र में ये तीन स्टॉक थे। आपकी नज़र में एक और कौन से 50 रुपए के अच्छे स्टॉक हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और आप में से कौन से ये शेयर हैं तो ज़रूर बता के प्यार दीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए जिससे लोग सीखें और कमाएं। Thank you so much.